नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MSP creators hub की एक और नई वीडियो में। इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं स्वामी भक्ति के अंदर अपना सर्वस्व न्योछावर करने वाली panna dhai के बारे में। panna dhai की कहानी आपने बचपन में ज़रूर सुनी होगी या फिर हमें किताबों में भी कई बार पढ़ाई गई है। तो छोटी सी वीडियो के अंदर पूरी जानकारी लेते हैं। panna dhai राणा सांगा के पुत्र राणा uday singh की धाई माँ थी। panna dhai खींची चौहान राजपूत थी। पन्ना सर्वस्व स्वामी को अर्पण करने के लिए जाने वाली राणा सांगा के पुत्र uday singh को मां के स्थान पर दूध पिलाने के कारण पन्ना धाय माँ कहलाई थी। पन्ना का पुत्र चंदन और राजकुमार uday singh साथ साथ बड़े हुए थे। panna dhai ने uday singh की मां रानी कर्णावती के सामूहिक आत्म बलिदान द्वारा स्वर्गारोहण पर बालक की परवरिश करने का दायित्व संभाला था। अच्छा, panna dhai की कहानी आगे सुनते हैं, उससे पहले वीडियो को लाइक नहीं किया तो जरूर से लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दासी का पुत्र बनवीर चित्तौड़ का शासक बनना चाहता था। बनवीर एक रात महाराणा विक्रमादित्य की हत्या करके uday singh को मारने के लिए उसके महल की ओर चल पड़ा। एक विश्वस्त सेवक द्वारा panna dhai को इसकी पूर्व सूचना मिल गई। पन्ना राजवंश और अपने कर्तव्य के प्रति सजग थी। वो uday singh को बचाना चाहती थी। उसने uday singh को एक बांस की टोकरी में सुलाकर उसे पत्तलों से ढककर एक बारी जाति की महिला के साथ चित्तौड़ से बाहर भेज दिया। बनवीर को धोखा देने के लिए अपने पुत्र को uday singh के पलंग पर सुला दिया। बनवीर रक्त रंजित तलवार लिए uday singh के कक्ष में आया और उसके बारे में पूछा। पन्ना ने uday singh के पलंग की ओर संकेत किया जिस पर उसका पुत्र सोया था। बनवीर ने पन्ना के पुत्र को uday singh समझकर मार डाला। पन्ना अपनी आंखों के सामने अपने पुत्र के वध को अविचलित रूप से देखती रही। बनवीर को पता न लगे इसलिए वह आंसू भी नहीं बहा रही थी। बनवीर के जाने के बाद अपने मृत पुत्र की लाश को चूमकर राजकुमार को सुरक्षित स्थान पर ले जाने के लिए निकल पड़ी। उन्होंने अपने कर्तव्य पूर्ति में अपने पुत्र का बलिदान देकर मेवाड़ राजवंश को बचाया। पन्ना और दूसरे विश्वास पात्र सेवक uday singh को लेकर मुश्किलों का सामना करते हुए कुंभलगढ़ पहुंचे। कुंभलगढ़ का किलेदार आशा देपुरा था, जो राणा सांगा के समय से ही इस किले का किलेदार था। आशा की माता ने आशा को प्रेरित किया और आशा ने uday singh को अपने साथ रखा। उस समय uday singh की आयु पंद्रह वर्ष की थी। कुंभलगढ़ आते ही uday singh के नाम से पट्टे परवाने निकलने आरंभ हो गए थे। मेवाड़ी उमराओं ने uday singh को पंद्रह सौ छत्तीस में महाराणा घोषित कर दिया। uday singh ने पंद्रह सौ चालीस में चित्तौड़ पर अधिकार किया। मेवाड़ के इतिहास में जिस गौरव के साथ प्रातः स्मरणीय maharana pratap को याद किया जाता है, उसी गौरव के साथ panna dhai का नाम भी लिया जाता है, जिसने स्वामी भक्ति को सर्वोपरि मानते हुए अपने पुत्र चंदन का बलिदान दे दिया था। इतिहास में panna dhai का नाम स्वामी भक्ति के लिए बहुत प्रसिद्ध है। वीडियो आपको पसंद जरूर से आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिएगा और उनके साथ जरूर से शेयर कीजिएगा। वीडियोस के अंदर कोई भी सुधार के सुझाव लगते हों तो उनको बेझिझक कमेंट के अंदर लिख दीजिए। राजस्थान या फिर देश के किस हिस्से से आप हमें देख रहे हैं वो चैनल के कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर से लिखिए। ऐसे वीडियोस देखते रहने के लिए MSP creators hub को अभी सब्सक्राइब कीजिए।